हलो फ्रेंड्ट्स आप देखरें शुआमें टेकनिकल आप सब का सव गते कुझ नहें आज की ऐपिसोड में आपको बताूंगा how to search creative commons music creative commons music आगर आपको youtube channel है आप creator है तो आपको पता होगो जब आप channel स्टार्ट करते हैं तो आपको youtube जो license देता है standard youtube license second जो होता है वो creative commons creative commons license हमें अलाव करता है कि हम जो भी हमें music चाहिए आपमें background में डालने के लिए उस license का use करके हम वो music डाल सकते हैं चाहिए कोई भी हो हो movie का song हो या other music sound effects कोई भी हो तो इसे कैसे सर्च करते हैं youtube के वीडियो को कैसे filter करते हैं तो आज की episode में आपको यह बताऊँगो तो चलिए PC पे मैं आपको उसकी procedure बताऊँगो so friends तो मैं Google Chrome use कर आऊ तो सबसे पहले आपको लोगिंग कर लेना है यूटूब में और इदर कॉनसी भी song जो इस चर्च देना है जो भी आपको sound effects या आपको search search कर देना है search bar पे जैसे मैंने song डाला है मेरे पास बहुत से इदर song आ गए अभी इस वीडियो का हम filter करेंगे और creative commons जो music है उसे कैसे apply करते है वो भी बतेंगे तो यह filter है filter में जाने के बाद इदर दिखा है creative commons तो creative commons पर apply कर देंगे तो आप देख सकते यह जो सब music है सब creative commons के under आते है license के under तो आप इससे download करके video edit करके आप use कर सकते तो मैं आपको कोई भी song प्ले करके अभी दिखा देता हूँ तो आप देख सकते show more तो आपके सामने license creative commons reuse allowed जिस video के भी जिस video के भी description में लिका है creative commons license reuse allowed तो इसका music आप use कर सकते है otherwise video को भी use कर सकते क्योंकि creative commons music creative commons license के जरिये हम जो है जो उसके under जो भी चीज़ आती है हम उसे use कर सकते so friends आपने देखा कि बहुत ही easy है creative commons music को search करना creative commons के जितने भी license के under जितने भी music songs जितने भी sound effects आते youtube के filter को use कर कि आप उसे apply कर सकते लेकिन मैं आपको advice जहना चाहूंगा कि creative commons music आप अगर आप अपने वीडियो में use करें तो संभाल के use किजिए क्योंकि कभी-कभी जो owner होते है वो भी आपको copyright strike बेज जेते included copyright बोट से community guidelines वो भी कोई भी copyright strike आपको आ सकती तो संभाल के use किजिए कि जिससे कि आपके चैनल के status को कोई effect ना पड़े तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेर जरू किजिए और चैनल को subscribe पारना तो बिल्कुल ना बूलिया सार में जो बेले वो भी बचा दीजिए क्यों क्यों कि आपको नोटिप्रिकेशन मिलने चाहिए thank you for watching